मैं मैं आप गाउड प्रोडक्शन की भी बात करती हैं, अगसा गाउड प्रोडक्शन की भी बात करती हैं, बीव के खिलाफ अभी आपने एलेक्षिय कमिशन आफ इंडिया में जाके अप्लिकेशन भी दी है, जाके उन से सवाल कर सकते हैं, मैं मैं इससे वो नहीं कर सकते हैं आपका सवाल जा मेरे जवाब खतम हो जाना चाहिए आसाम में देख लीजिए या फिर उद्रपरदेश में देख लीजिए मदरसों को बंद करने कोशिक कि ये दो तरह की आइडिलिजी कैसे काम को आम स्कूल्स जो हिंदू कोलते हैं वहां पर हिंदू उनको अपने मत का पढ़ाई करने का इजाज़त नहीं है तो दूसरे मत वाले अपने मत का कपड़े पहने का इजाज़त कैसा मिल सकता है हिंदू स्कूल्स को आप बगवद कीता पढ़ाने नहीं देते हो लेकिन हिजाब पेन के जाने की इजावज़ अचाही है आप लोगों को मैं हिजाब मदार्सामों में जाकर पैने के लिए बताई आम स्कूल में नहीं आम स्कूल माइनॉरिटी नहीं कोलते है भईया आपका सवाल जो मेरा जवाब खथम हो जाना चाहिए इतना मुखा देंगे आप मुझे इसलिए तो मैक दिया ना आप मुझे आपका सवाल कतम हो तो मैं अने तो आप सवाल कतम कर लीजे तब मैं जवाब दोगे मैंने एक ही बात किया है कि आम स्कूल्स जो हिंदू खोलते हैं वहाँ पर हिंदू उनको अपने मत का पड़ाई करने का इजाज़त नहीं है तो दूसरे मत वाले अपने मत का कपड़े पहनने का इजादत कैसा मिल सकता है हमने ये कहा है आर्टिकल 30 के धर्मियाँ मैनॉरिटीज को खुद के स्कूल्स कोलने का हक है जैसे कि मदार्सा वहाँ पर वो लोग बखुबी से हिजाब पहन के जा सकते हैं जिसका उप्योग मजब को करना चाहिए महाँ पर अंग्रेजी पढ़ाई दिलवाने के वो लोग सारी प्रैत्न कोशिश करना चाहिए वो ना करते हुए पगार्सा उनको अनाद छोड़ दे कर ये लोग बखबोड के पैसे का लेते हुए मैं क्यों आकेर रिगलर आम स्कूल के उपर किर रहे है ये क्या सोच है क्या बटवा रहा है इस लागरी सवाल का जवाब क्या मैं कौन हो इस देश की नागरी खो आप और मुझे सभी को क्या पाबंदी है इस राज जांग को पालन करना कॉंस्टिटूशन को साथ लेकर चलना जब कॉंस्टिटूशन इतना ठोस के हर माइनॉरिटी के लिए उनका एक फ्रीडम एक स्वातंत्रदा दी है आप उसको इस्तमालना करते हुए आप आम जनता को जो उन्होंने नहीं दी है जो फेसिलिटी उनको नहीं दी है आप आके माप टांग लड़ाना चारे हो यह कि इत्ती गलत बात है आप राज जांग के विरुद जा रहे हो तब तो है नहीं बात सहीं आप गाव प्रोडस्चन की भी बात करती है अगसा गाव प्रोडक्शन की बात करती है बीव के खिलाफ अभी आपने इलेक्शन कमिश्वन ओफ इंडिया में जाके अप्लिकेशन भी लेंड वो लोग आके कपज़ा करकर अपने अपार्टमेंट्स बना लेते हैं, दोनों के जो तालुका थे, इसको निकालने के लिए ही, हर इंडस्ट्री को आगे लेके जाने के लिए उस इंडस्ट्री को भी हक बनता है, कि वो जो अपने पार्टी को पसंद करते हैं, उनके अच्छे काम देकर उनको आगे लेके जाने के उनको एक हक मिलना चाहिए, अगर आप ऐसा देखेगे, तो परसंटेज के हिसाब से, अपने ये बाजबा पार्टी के एक-एक MP को सिर्फ 32 क्रोर्स ही मिला है, अगर यही आप कॉंग्रेस को देखेंगे, तो 65 क्रोर्स मिला है ए लेकि आप BRS को देखें तो 137 क्रोर्स मिला है एक MP को, जाके उन से सवाल करेंगे, लेकिन आप से भी सवाल कर सकते हैं, मैं आप इससे ओने कर सकते हैं, लाग सवाल मेरा यह है कि आप मदरसा के भी सपोर्ट किये, जिसे आपने भी स्टेट्मेंट में का है, इससे पहले भी Constitution में जो Article 30 दिये है, मदरसा में बच्चों को मजब और एकी साथ अंग्रेजी पढ़ाई देने के लिए, क्या वो लोग इसका इस्तमाल करें? क्या वो लोग मदरसा में अंग्रेजी पढ़ाई दिये? क्या वो नन्ने मुन्ने बच्चों को डॉक्टर्स, इंजिनियर्स, ल जिसका पाइदान ही है जिसका उस्तमाल नहीं कर रहे हो वो भी रखना है, यह पर आम जन्ता को आकर इनको तब क्या करेंगे आम जंता को भी आप वही रिलिज्जस राइड दे दो कि हम इंदू स्कूल स्कूल है हैं हिंदू स्कूल में बगवत गीता पड़ा है रामान पड़ा है यानि उनका निकाल दो क्यों वो लोग इसके इस्तमालपी ने करते हैं कि हमारे पास गडबड़ भी क क्या कह रही हूं आप मादारसा में अंग्री से पड़ाई दीजे तो आप जनलिस अवास क्यों नहीं उठाते हैं कि हिंदू स्कूल्स में आके मजाब मजम इजाब पहन के आने के लिए जब लोग कहते हैं जब असदु दिनोंवे सी जैसे लोग आवास उठाते हैं तो उन कि अप अंग्रेजी पड़ाई नहीं दीटे हैं उसके बारे में कभी बात नहीं करते हो बच्छा खाने तक नहीं मिलता वां पर इसके बारे में आवास नहीं उठाना है अपको कहा आवास उठाना है हिंदू स्कूल्स में जो दुन लोग इस्टाबलिश करते हैं वह जर्मन्टन सूपर स्पेशालिटी हास्पितल डॉक्टर मीर जवाद जार खान सीनियर एक्सपिरियंस्ट और्थोपेटिक सर्जिन बोन फ्रैक्चर जॉइंट रिप्लेस्मेंट हिप रिप्लेस्मेंट और स्पाइन सर्जरी कामियाबी से अंजाम दे रहे हैं इसके अलावा नियरो सर्जरी, काडियलोजी, गैनकालोजी, डेंटल, जेनरल मेडिसन, डेलिसिस और फीजियो तेरापी जैसे शोबजात में इंतहाई कामियाबी के साथ वाजवी फीस में इलाज किया जा रहा है शेरिंग और प्राइवेट रूम्स, अस्पताल में 24 गंटे, MRI, CT स्कान, 2D, डिजिटल एक्स रे, अल्टरा साउंट, ऑपरेशन थेटर, ICU और लैब की सहुलत दस्तियाब है आपकी उम्मीदों के एनमुताबेख, जर्मंटन सूपर स्पेशालिटी होस्पिटल, पिला नमर 150, अतापूर, हैदरबाद ओपनेंदी, इकमा जिवितनलों अन्नी संतोशाले, नाकु चाला करलों नै, कानी जेवलो डबूल लेओ, इंजिनिरिंग चदिव्यानु, कानी जाब लेदू, आ समयनलु ना केंचे यलो अर्थुन खालेदू, अपकुडू, ना फ्रेंडो कोडू, बाबा आजमकान बें आजमकान बेंगाली कार्नी कलसा, आ तरवाता मा पेंदर मा पेंडि कोप्डू कुण्नारू पापा आजमकान बेंगाली, मलकपेट, हाइदरबार, फोन निमबर 9573048697